और यह एकलोते पहले इंडिया ने जिन्होंने आई एससे से नूट्रिशन में जो सेटिफिकेशन की है इनके पास देखो कितने साइटिफिकेशन आपे जो मिस्टर राजिस्तान के टाइम पर प्रैप थे तो मेरे पीछे आप देख सकते वाल ऑफ फेम तो आप देख पार होंगे एज इतने सारे चैडिफिकेट है किसके तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सेटिफाइट त्रेंटर डेट ट्रेंटर विद ग्रेड एए Master Trainer of Skill India and Master Trainer of NSGC Skill India यहां तकी नाजम जो बहुत ही प्रिश्यस सेटिफिकेशन है National Academy of Sport Medicine Weight Loss Specialist ISSN, International Society of Sport Nutrition जो की काफी रिसर्च करती है नूट्रिशन की फिल्ड में और यह इकलोते पहले इंडियान है जोने ISSN से नूट्रिशन में जो सेटिफिकेशन किये स्पोर्ट नूट्रिशन में उसके बाद आप IHFA जहां से मैंने भी Personal Trainer का किया है IHFA के Master Trainer है मैं तो Personal Trainer हूँ, यह Master Trainer है हमारे भी Master और Corrective Exercise Specialist नाजम से National Institute of Entrepreneurship and Small Business और भी इनके पास काफी उपलब दिया है American Council on Exercise जो इंडिया में सबसे ज़्यादा मैतव दिया जाता यह सेटिफिकेट को वह भी इनके पास सेटिफिकेट हो हम अंदर जाके दिखाएंगे आपको सो और अभी यह Master's कर रहे है Psychology में और मतलब इनके बारे में जितनी तारिफ की जाए उतनी कम है तो आप भी बहुत जादा क्यूरेस हो चुकेएंगे आज यह इंदर वाई किस इंसान को ला रहे है अपनी वीडियो में यह मेरे भी mentor है मैंने भी इनसे काफी को सीखा है जो भी मैं आपको बताता हो अपनी वीडियो के थुरू 70-80% मैंने इनी से ही सीखा है और जो भी certification मैंने किये है इनी की help से इनी के थुरू इनी की education में मैंने किये है सो गाइस देख सकते हैं मेरे पास और भी इनकी काफी उपलब दिया है जैसे आप यहाँ देख सकते हैं North India Bodybuilding and Fitness Association जो की IFBB and IBBFF से approved है and three time Mr. Rajasthan रह चुके है यह and IFBB से approved weight loss training prescription specialist है इतना ही नी मैं scrolling करते तकरते ठक जाओंगा इनके certifications कतब नहीं होंगे Mr. Anki Sukhlecha यह एस से American counselor on exercise से इनके पास देखो कितने certifications है कितने certifications है आप देख सकते हैं यहाँ पर so आप प्लीज वेलकम Mr. Anki Singh Sukhlecha and बहुत से लोग इनको मसल माफिया के नाम से भी जानते है और मैंने काफी कुछ सीखा इन से प्लीज वेलकम वन अल्ली Mr. Anki Singh Sukhlecha आए वेलकम सर थेंक यू थेंक यू नरीन क्या से वाप पहुए पर देख्षिन देने के लिए शुक्रिया आपका बहुत द्रुपार अरे नहीं सर वार यह तो गुजी भी नहीं है और मैं काफी दिन से सर को बोल रहा था कि सर आप हम साथ में मिलें के बोर्ड कास्ट करते हैं तो सबसे पहले मेरा यह कुछन आप से की हैल्थ एंट फिटनेस अलग है यह यह उत् вжеलस बड़ी है यह काई पार्ट है इस में आधि मुझा है हम जैसे आपने जब पढ़ाई की समने बताया भी था कि health और fitness दोनों अलग-अलग चीजे होती है एक healthy person ज़रूरी नहीं है fit हो health का मतलब क्या है हम कहते हैं ना पहला सुख निरोगी काया तो निरोगी काया मतलब आपको कोई बिमारी नहीं है आपको कोई रोग नहीं है आप रोग मुक्त हो मतलब आप healthy हो बट हर healthy person जो रोग मुक्त हो फिट तो नहीं है है क्या तो health का simple मतलब है कि you are disease free आपको कोई disease नहीं है किसी तरह का रोग नहीं है और fitness का मतलब simple हमने जो बताया था आपको कि fitness का मतलब जब भी आप अपने दिन चर्या के काम आसानी से कर सकते हो बिना तकलीफ के यसे में को पीठी खुजानी है तो मेरा हाथ यहां तक जा पा रहा है है ना में को ऐसे rotate करने में दिक्कत नहीं होगी कि मैं rotate नहीं कर सकता मैं नीचे से कुछ उठा रहा हूँ अपने five basic moments है और इतना आप में strength endurance है कि आप अपने दिन चर रहा के basic moments कर पा रहे हो बिना किसी दर्द के बिना किसी तकलीफ के तो आपको fit माना जाता है और fitness के five dimensions है आपको पता ही है flexibility, muscle endurance, cardiovascular endurance, muscle strength, more body composition इन सब में आप चीज सब चीज में fit बैठते हो तो आप fit हो सिर्फ abs हैं तो ही fit नहीं हो fit रहते हैं तो abs भी आई जाते हैं आई जाते हैं so मेरा second question साप से सर जैसे कि हम gym join करते हैं healthy रहने के लिए fit रहने के लिए तो देड़े हमारे अंजर कभ ये build up हो जाता कि यार muscle building करनी है तो वो fit रहना और muscle building करना ये कहां से कितना related है जैसे मैंने बताया fitness का एक major component है body composition आपकी body composition मतलब आपकी body में height और weight और age के साब से पर्याप्त muscle mass हो पर्याप्त fat mass हो और पर्याप्त आपकी bone density water मतलब बॉड़ी में जो water level है वो जो minerals है calcium वगएरा इस सारी चीज़ें एक पर्याप्त मात्रा में हो तो ये body composition का हिस्सा है जब भी आप workout करते हैं जब भी आप body को stimulus देते हैं किसी तरह का तो body grow करती है right so muscle mass तो आपका workout आप करते रहेंगे अच्छी diet लेते रहेंगे तो muscle mass भढ़ता ही भढ़ता है और muscle mass सबको अच्छा इसलिए लगता है क्योंकि muscle आपकी body को toning प्रोवाइड करा है एक 80 kg का normal person जो इसमें muscle mass कम हो fat mass जादा हो वो बिल्कुल ऐसा squishy squishy जैसा लगेगा jelly जैसा और जो toned होगा 80 kg का थोड़ा सा muscular fat भी हो बट थोड़े muscles उसमें comparative ली उसके जादा होगे तो वो थोड़ा सा toned लगेगा तो इसलिए सब को चाहिए muscle mass के हमारा chest हमारे shoulder, biceps, legs सब toned रहें, glutes वगेरा ही सब चीज़ें तो इसलिए लोग muscle mass की तरफ बनाने की तरफ आकरशित होते है so muscle mass की बात होई गई है जैसे कि मैंने वीडियो में बताया आप अकेले ऐसे इंसानों इंडिया से जो certified सब्सक्राइब सर कॉंग रहें तो तो हमारे पास इतने ISSN certified person बैटे है तो क्यों रहें एक अच्छी questioning हो जाए इनसे सो मेरा जब muscle building की बात होई गी है तो मेरा आपसे यह सवाल था मेरे कुछ questions लिखे हुए है तो इनसे ही मैं इनसे पोचूँगा so which is the best supplement for muscle building overall health or health के लिए सबसे best supplement supplement यह question जितना आसान लग रहा है इसका जवाब उतना आसान नहीं है जैसे YouTube या Instagram पे लोग बता देते हैं उतना असान इसका जब आज कल बॉड ट्रेंड में चल रहा है सथ्टू खा लो चने का सथ्टू मैंने डाला था एक कि आप जो सथ्टू आपको खिला रहे हैं उनकी बॉड़ी देखके आपको लगता है कि आप भी सथ्टू खाके और इसा बॉड़ी बना लोगे बट वो लोग पीछे कुछ और ही यूज ले रहे हैं जो भी कहें जादा समझदार जन्ता भी कही बार फर्श जाती है तो ऐसा नहीं होता आपका विल्डिंग के लिए सबस्क्राइब सब्सक्राइब इसको जवाब इत्ता सरल नहीं है क्योंकि हर कोई एक इंडिविजुल होता है और जैसे कि मैं बताया अभी कोड ऑफ एथिक्स हैं कुछ पर्सनल ट्रेनर्स के जहां पर यह मना किया गया है कि आप अपने क्लाइंस को सप्लेमेंट और डाइट ना बताएं अगर आपके पास उसकी काबलियत नहीं है जिस तर सर्जरी के लिए आपको एक अलग स्किल्स चाहिए अलग एक सर्टिफिकेशन या डिग्री चाहिए अलग तरह की प्रैक्टिस चाहिए उसी तरह सप्लेमेंट डाइट चार्ट के लिए अलग तरह की आपकी नॉलेज चाहिए अलग तरह की सर्टिफिकेशन होते हैं अलग निट्रिशन में कुछ डिग्री, डिप्लोमा, या सर्टिफिकेट हो, सर्टिफिकेट ऐसा नहीं कि कल को मैने चालू कर दिया सर्टिफिकेट बातना तो मेरा सर्टिफिकेट लेके दस जने गुम रहना है, एक संस्था जो जो हाइली इसमें बहुत उच्छ तरीय संस्ता हो कुकर में ISI मार्क लगता है तो अपने आप महगा हो जाता है इस इस मार्क लगवाना इतना असान नहीं उसकी गुनवत्ता पर आपको खरा उतरना पड़ता है तो वेट मसल बिल्डिंग के लिए सप्लिमेंट्स जो रिकमेंड करना चाहूंगा अगर कोई परसन बिल्कुल स्वस्थ है किसी तरह का उसको लेवर किटनिका किसी तरह को इश्यू नहीं है तो की साल 21-12 साल से उपर है तो वेड़् प्रोटीन मैं सजेस्ट करूंगा क्रेटी मौनोहाइड़ू बहुत्य है और सबसे चीपेसे भी है क्रेटी मौनहाइड्रेट मैं सजेस्ट करूंगा चिल्फ यह चीज्ट दोब और एक अगर इतने फल फ्रूल नहीं खापाते आज कल की भागदर में तो एक अच्छा मल्टी वाइटामिन में सजेस्ट करूँ इसके लावा मैं कोई सप्लिमेंट का जनरली सजेस्ट नहीं करूँ तो आपने यहां पर तीन बेस्ट सप्लिमेंट करें वेप प्रोटीन, क्रेटीन मोनाइडरेट एंड मल्टी वाइटमीन अब मैंने कहा ना कि बड़ा टॉपिक है कई लोग अमीनों लेते हैं लुटामीन लेते हैं बीसी डबलेज लेते हैं बट रिसर्च में ऐसा कहीं भी प कोशना चाहरे थे इस बावभुक सवाल वो उससे पहले मेरा एक और कोशने तो वह बालश में लेंगे आप तब तक बने रही है गाए आपके लिए भी बहुत काहा है का सवालो जो फिटनेस बें जॉब करते मेरी तरह मैंने काफी लोगोंसे सुनाई कि जैसे जिम में काम क मेरे को किसी नी बोलाय तो बिना समान के तो भाडी नहीं बनती। काफी लोग इसे सुनाय है। समान का मतलब वो supplement कि बात नहीं कर रहे है। आप समझी गए होगे। समान का मतलब वो बात कर रहे हैं स्टेरोड की। बेना इस्टरोइड उनको 2-3 महीने होते च्छे महीने जाज-जाजा से बॉड़ी को जिम करते-करते तो उनको खास रिजल्ट दिखते नहीं हैं तो जो लोग तकड़े-तकड़े होते हैं, जिब में उनको देखके, वो काफी परभावित होते हैं, बोलते हैं, यार मेरी बोड़ी ऐसी बन जाए, पर क्या पता हो, उन्होंने 6-5 साल दिये हो, और वो 6 महीने के बाद वो सोचते हैं, तो वो बहुत से लोग उनको गलत पात होने कुछ भी लो, बट अगर अब मेडिसन की बात करें, जिसे टेक्निकली लोग समान, सो कॉल समान कहते हैं, तो बिलकुल भी नहीं लेना चाहिए, और जो भी ले रहे हैं, अपने हेल्थ के साथ खिलवाड कर रहे हैं, ठीक है, कई सारे साइड एफेक्स होते हैं, जो उस हैं, जो हम देखते आ रहे हैं, कोविट से पहले भी हम देखते आ रहे हैं, कि 24 साल का लड़का बाड़ी बिल्डर चला गए, इंटरनाशनल लेवल पे भी इंडिया भी नहीं हर जगे, तो बिलकुल भी मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, कि आपको किस तरह का मैडिसन से लेन चाहिए, अगर आपका ये थोड़ा कॉंट्रोवर्शल टॉपिक है, बट हाँ, अगर आप कम्पीट कर रहे हैं, किसी भी स्पोर्ट्स में, तो जहां तक मैंने पढ़ा है, जित्ती डॉक्यमेंटरीज मैंने देखी हैं, जित्ती इंटरनाशनल स्पोर्ट्स परसंस या चिस से मैं मिला हूँ, ये बात सच है कि उस लेवल पे इनका यूज होता है, बट डोपिंग से पहले ये वाश आउट हो जाती हैं चीजें, चाहे कोई सा भी गेम हो, तो बहुत प्रोफेशनल लेवल पे हो गया है, तो आप अपने, खेर मैं सही परसंन नहीं हूँ, आप क सब्सक्राइब करते हैं, जब मेर को आज 18 साल हो गए, अभी हाला कि कुछ टाइम से मैं नहीं कर पा रहा हूँ, व्यस्तिता के कारण, अठारा साल में मैंने एकी चीज सीखी है, एक्सरसाइज से, वह है धहर, अगर मेरा वालीबॉल, मैं स्टेट लेवल वालीबॉल प्ले इस साल में को हो गया, एक्साइज करते करते, जिसमें मैं गेम भी आप इंक्लूड कर लो, इसमें भी कुछ एक्साइज तो होती थी, हाँ सरगी मैं कुछ फोटोस भी डाल दूगा यहां पर जो मिस्टर राजिस्तान के टाइम पर प्रैप थे और आप देख लेना और इनक जानते हैं को वर्डवाइड में भी बहुत लोग जानते हैं इनके वर्डवाइड सबसे जादा क्लाइंट है फिर भी इतनी कुछ उपलब्दिया होने के बावजूद हैं कि ऐसा इंसान इतना बहुत लोग है मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूंगा जो की शो कॉर्ड फि सो गराम चना खालो 20 गराम प्रोटीन तो में 50 गराम कहार रारा है लै क्वालिटी ओफ परोटीन होका एक प्सक्राइब करता है वहार्ट कर बाते चीज़ने से ना तो कहर वेदों और उनको लेके होते थे बड़ शास्त्रात हमेशा किसी भी विद्या में होने चाहिए तो उससे पता चलता जब हम मत्त हैं तो अच्छी चीज़ें विश के साथ अच्छी चीज़ें भी उपर आती हैं फिर जैसे कि मैंने बताया आपको 3-4 टाइम आप मिश्टर राजिस्थान रह चुकी है तो जैसे कि आपको काफी नौलीज होगी पर्टारा हूं कि सॉरी मैं आपको बीच में गट कर रहा हूं कि मैंने पेशन सीखा और मैंने मिश्टर जैपूर बिना मिश्टर जैपूर लेवल में शायर जीता था फिर लास्ट मैंने खेला था 2014 में या ऐसे कुछ 14-15 मैंने लास्ट खेला था उसके बाद जब मुझे दिखा कि आगे तो भई ये बिना इंजेक्शन बिना ये सब चीजों के आगे हम बढ़ नी सकते और खर्चा इतना हो रहा था जिससे मेरी लाइस्ट आती है ना 22-22 के हो गए आप पापा से प्रोटीन के पैसे मांगते वे शरम आती थी क्योंकि और भी खर्चे होते थे स्कूल की फीस हो गई ट्यूशन हो गई और पेट्रोल बेट्रोल तो बड़ा एक वैसा फील होने लगा तो साइड बाई साइड मैंने फिर कोर्स करके ए और एक सोशली कट भी हो गया था क्योंकि मेरी डाइट फिक्स थी मैं अपनी डाइट अपने बैग में लेके ही चलता था चाहे मेरे को मेरे दोस्टा ले जाए चाहे कहीं पहाड़ पे ले जाए मैं मेरी डाइट ही खाता था तो इससे कई बार शादियों आदियों में भी बहुत खास जगे पर जाना पड़ता है, तो मेरी डाइट टिफन निकाल के मैं खाता था, तो एक सामाजिक तरह से भी आदमी कट जाता है, खिलाडी होता है, तो बहुत साही चीज़ें थी, फिर मैं सुचा कि, कम्पीट करके भी मैं इस लेवल तक पहुचा गार मुझे मिले थी, कि मेरी वेट कैटेगरी में मेरे से जादा वेट के उतर गए, मेरी पूरी दाही तीन लाग रुपर मैंने अपनी तयारी में लगाए, और फिक्सिंग, हाँ, वो हुआ, तो मैंने जब सामने प्रत्यक्ष देख लिया, तो फिर मैंने, कॉम्पेटिशन से बने का, अब बड़ी की सुन्दर था, ही बात करना हूं, अभी यसे मॉंस्ट्रस, अभी मैं जैसे फोटो भी लगाँ तो मैं पसंद करूंगा आर्नॉल्ड का लगाना, जार से यदा मैं जे कटलर, उसके बाद जैसे, मैं सब रिस्पेक करता हूं एथलीट को, बट अभी जो लंपिया बहुत बहुत मॉंस्ट्रस, जैक अटलर भी थे, मैंने जैक अटलर को साक्षाथ जब वो मिस्ट उलंपिया लास्ट जीते थे तब देखा था, मतलब आप मानों कि बहुत यूज थे वो, बहुत बड़े थे और पर सुंदरता थी, एक फेस पे गलोथा, यहां पे आप पाने के चक्कर में एडिट करके, कोई मतलब नहीं है, तो खेर मैं सिंपल छोटी कट शोट करते हैं, कि नहीं लेना चाहिए स्टेरोड, शान्ती से आप प्रयतने करते रहें, मसल में, आप एक उसमें डायलोग था ना, कि एक व्रक्ष को वो फल देने के लिए भी एक उमर पाने की जैसे, आपकी मसल तो टाइम के साथ ही मेच्चुर होगी, और जो मेच्चुर मसल है, वो बहुत अच्छी देखती है, वो अच्छी देखेगी, तो आप कितना ही कुछ कर लो, कोई मतलब नहीं, इससे बढ़ी अच्छी डाइट लो, अच्छे अपने रॉफूड पर फोकस करो, अच्छी डाइट पर फोकस करो, कुछ एक अच्छे सप्लिमेंट हो, जो आपकी जेब से ज्यादा पैसा बहा के ना ले जाएं, और एक अच्छी लाइफ जी हो, बस मैं तो यह कहूंगा, उसे निरंतरता रखो एक अच्छा संदेश समाज में, सोसाइटी मे आपको देना चाहिए, कि हाँ भी बिना कुछ करे भी अच्छी बॉडी टाइम के साथ मेरा लास्ट कोश्चन था, इस वीडियो का लास्ट कोश्चन भी बॉडी बॉडी बिलिंग से लिटेंड, जैसे कि आप 3-4 टाइम मिस्टर राजिस्तान रह चुगे, तो आपको इस मंभी बारे में ज्यादा पता होगा, मेरे को ज सै्टिफाइट परस्ट्रेंट हो, मिरा कुछ रहता है काफी क्लान वगों ट्रेनिंग देता हूं तो काफी एसे क्लाइंट ब्याते बॉडी बॉडी बनिंग वाले इनको मैं चया में पहले देख रहा था काफी लीन थे काफी मस्कुलर थे जैसी वो कुछ भी इस्टरोड चोड़ते तो उनकी बॉड़ी में फैट आजाता है फैट पकल लेती है अब मसल मास लूज करने लगते हैं डिपलेट होने लगता उनकी बॉड़ी में फैट मतलब की स्टेरोड चोड़ते हैं तो आपका लिपट प्रोफाइल भी बिगड़ता है अपको कॉलेस्ट्रोल भी बढ़ जाता है आप पीसीटी करो या पीसीटी ना करो क्योंकि आपने डोज एक डॉक्टर के अंडर में तो लिये नहीं थे तो लाचाप गुरूजी के अंडर में अपने कोई भी डोज उनने बनाए ले लिए तो अब कुछ भी डोज ले लिए तो आपकी बॉड़ी का जो नैचरल मेकैनिजम है हार्मोन प्रेडक्शन का असंतुलित हो गया उसके कारण आपके जो नैचरली टेस्टेस्टेस्टरोन या इस तरह के हार्मोन जीएच अगर बन रहे थे वह काफी कम हो जाता है और फिर वापस से किक स्टार्ट होने में बहुत समय लग जाता है तो अपने नेचरल लेवल पे नहीं आ सकते हैं अगर आप छोड़ो और लंबे समय तक नाचरली आप तैयारी करो अच्छी डाइट लो अच्छी कोच के अंडर में ट्र करते हो मसल मास क्योंकि कोटिसोल लेवल बढ़ जाता है बोडी को पप नहीं कर पाती है इस वजे से भी अपका मसल मास जो है कम हो जाता है तो जैसे कि मैंने आप से पूचा वाट इस था बैस सप्लिमेंट फॉर मसल विल्डिंग फॉर और हेल्थ के लिए जैसे आपने मल् सब्सक्राइब कोई परवाव भी अर्वारे वेस्ट अपमनी जा रहा है वास गेटर में पैसा बार है अमीं बीसी डबले भी मैं कहूंगा ग्लुटामीन है इस पे मैंने खुदने भी बहुत पैसे बहाएं बीस ग्राम तक भी मैंने लिया है पर देगा ग्लुटामीन तो इस ग्लुटामीन वेसी डबले और प्रीवर्क आउट्स और इन पे हमें पैसे नहीं बहाने चीख है और यही वर्ष सप्लिमेंट्स बोलूँगा में और एक बीच में चले थे जो स्टेरोइट को मिमिक करते है स्टेरोइट जैसे होते हैं बर्ड़ स्टेरोइट पूंस हो रिरितर कई और जएपर मेरिकनिन पॉडिया हो टो इनको चिंसे अगर नहीं भी ऊता तो अच्छा भी नहीं होगा सिर्फ एक साइकलोजिकल एफेक्ट है बस साइकलोजिकल एफेक्ट से अब यहां पर हम इसको टॉपिक को क्लोज करते हैं मसल बीडिंग वाले को साइकलोजिकल बहुत अच्छा आपने वर्ड बोला तो इससे मेरा कोश्चन अबर क्या है कि जैसे हम परस्टनल ट्रेनर है हम स की बॉड़ी है तो इसमें नॉलीज है चाहिए वो उसको कुछ नहीं पता उसने माल लिया है गेनर लिया है काफी फूल है वो बंदा बस अंदर से तो प्यूटी नहीं है पटिशाइट पैर अच्छा दिखता है और एक ट्रेनर है जो काफी लीन है पर मसल साइज इतना नह बड़े बुड़े क्या गए है कि किसी भी किताब को उसके कवर से जज ना करें उसके अंदर अथा ग्यान हो सकता है और अच्छा कवर के पीछे बेकार किताब भी हो सकती है तो यह उसी तरह वाली बात है क्योंकि सामने वाले को जनता को दिखता है कि अच्छी बॉड़ी ह अधिक है विजिंग आंप अभी गूट अमिताब बच्चन इस अमिताब बच्चन तो बॉडी किसी के अच्छी तो एक एथ लीट है कि च्छी बॉडी को अच्छक वो नहीं उसका कोई नहीं समराट के लिए कुछ अबिना भॉक वनिए बनाऊंगे कोचिँ कोचिंग ने रहे हैं तो इसको मैं कुछ इस दारन से समझाना चाहूंगा सार ने काफी अच्छ एक्स्प्लेंग गया इसे मैं एक और चीज एड़ करूआ कि सचिन तेदल बहुत अच्छे खिलाडी है मुनकी रिस्पेक्ट भी करता हूँ गौड ऑफ किर्केट भी उन्हें कहा जाता है तो सचिन तेदल बहुत अच्छे खिलाडी है पर बहुत अच्छे कोच नहीं बन सकते क्योंकि उनके पास वह एजुकेशन नहीं है कैसे मूमेंट होते बेट को कैसे गुमाया जाता है जो कुल सबस्केशन के अंके प्रसनल प्रस्ट असे तो मैं हूँ मेरे काफी कलीक से और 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 बी काफी बच्चे जो सायद इस लाइन मूंगे फिटनेस इंडर्श्री में अपना केडियर बनाना चाहते सो एक बच्चा मेरे जैसा ग्रेजुशन करके फिर उसका मन होता है फिटनस फिल्ड में काफी इसको उसे दिखता है जैसे यूटूब्स वेगर